इस वीडियो में आप जानेंगे किस तरीके से आप अपने कोचिंग बिजनेस को लॉन्च कर सकते हैं। स्वागत है आपका इस कोर्स में, मैं हूं विश्वनाथ और इस कोर्स में आप सीखेंगे, क्या सीखेंगे कि कैसे आप अपने कोचिंग बिजनेस को लॉन्च कर सकते हैं। तो अगर आप एक ट्यूटर हैं, टीचर हैं, अपना कोचिंग बिजनेस लॉन्च कर लॉन्च करना चाहते हैं ऑफलाइन ऑनलाइन, यहाँ पे अगर आपको हैंड होल्डिंग चाहिए या ऑलरेडी आपने कोचिंग बिजनेस चला रहे हैं, उसको ग्रो करना चाहते हैं, उसको और भी एक्सपैंड करना चाहते हैं, स्केल करना चाहते हैं, तो ये ट्रेनिंग जो बैच है इसके माध्यम से हम आपको हैंड होल्डिंग प्रोवाइड करेंगे, प्रैक्टिकल लर्निंग भी आपको करने को मिलेगा। तो इसके माध्यम से आपको क्या फ़ायदा मिलेगा? डेफिनेटली आप अपना कोचिंग बिजनेस ऑलरेडी लॉन्च अगर कर चुके हैं तो उसको और ग्रो कर सकते हैं, या अगर लॉन्च करना चाहते हैं तो लॉन्च कर सकेंगे, अपने बिजनेस को ग्रो कर पाएंगे, ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स तक पहुंच पाएंगे और यहाँ पे कंप्लीट आपको गाइडेंस मिलेगा, ट्रेनिंग सपोर्ट मिलेगा। यानी ऐसा नहीं कि सिर्फ कोर्स कर लिया कंप्लीट, ऐसा कुछ नहीं होगा। कोर्स के साथ साथ प्रैक्टिकल लर्निंग भी होगा और उसी के साथ साथ हमारी टीम आपको मदद करेगी। कोई भी क्वेश्चन क्वेरी होगा आप हमारी टीम के साथ जुड़ सकेंगे और हमारी टीम आपको वो सपोर्ट प्रोवाइड करेगी। तो उसी के साथ साथ ये बैचेस जो है हमारे रेगुलर बेसिस में चल, चलते रहते हैं, तो इसको आप फ्री ऑफ कॉस्ट ज्वाइन कर सकते हैं। आ, कुछ वीक्स का जो कोर्स है या कुछ वीक्स जो हमारे बैचेस चलते हैं वो फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगा। उसके बाद अगर आप उसको कंटिन्यू करना चाहते हैं, अगर आपको हमारा ट्रेनिंग प्रोग्राम सही लगता है तो फिर आप उसको कंटिन्यू कर सकते हैं। तो अगर आप जुड़ना चाहते हैं तो स्क्रीन पे दिए गए नंबर पर आप हमारे साथ Whatsapp पे जुड़ सकते हैं या आप डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ रहेगा तो उसको क्लिक करके आप इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। ज्वाइन में कोई चार्ज नहीं है और आ, कुछ वीक जो है, few weeks are free for you, आप उसको फ्री में कर सकते हैं। उसके बाद अगर आपको लगता है कंटिन्यू करना चाहते हैं तो एक बहुत ही नॉमिनल फ़ी रहता है, उसको आप पे करके उसको कंटिन्यू कर सकते हैं। तो ज़्यादा जानकारी के लिए आप हमारी टीम के साथ जुड़ सकते हैं फॉर फर्दर इन्फॉर्मेशन। तो जब आपने इस ट्रेनिंग प्रोग्राम में एनरोल किया है, सबसे पहले स्वागत आपका। तो यहाँ पे किस तरीके से हम आपको सिखाते हैं, तो यहाँ पे आपको प्राइमरीली हम एक पूरे ट्रेनिंग सेशन को अलग-अलग फेज में तैयार करते हैं, उसको डिस्ट्रीब्यूट करते हैं और हर एक फेज जो है वो दो तरीके से डिवाइड किया गया है। एक है लर्निंग सेगमेंट है, एक है प्रैक्टिकल सेगमेंट या प्रैक्टिस सेगमेंट। सो प्राइमरीली अगर आपको इन डेप्थ अगर सीखना है उस टॉपिक के बारे में तो आप लर्निंग सेगमेंट के माध्यम से वहाँ पे ए टू जेड चीज़ें जो है हम समझाते हैं। उसके बाद अगर आप एकदम डायरेक्ट एक्शन में आना चाहते हैं या प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो प्रैक्टिस सेक्शन में आपको सिखाया जाता है कि क्या-क्या चीज़ आपको करना पड़ेगा और जो हमारे गाइड्स देते हैं वो आपको स्टेप बाय स्टेप गाइड करते हैं, उसी को अगर आप फॉलो करते हैं तो आपका टारगेट जो है वो फुलफिल हो जाता है। और यहाँ पे क्योंकि यहाँ पे ये फ्लेक्सिबिलिटी को ध्यान में रखने रख के हमने बनाया है, तो आप अपने हिसाब से इन कोर्सेज को कंटिन्यू कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि हमने सारा कंटेंट आपको दे दिया एक बार में, ऐसा नहीं होगा। हम आपको डेली या वीकली हम आपको कंटेंट प्रोवाइड करेंगे आपके Whatsapp नंबर पे या आपके मेल आईडी पे। तो आप आपको उसी स्पेसिफिक पीरियड ऑफ टाइम में उस सेगमेंट को कंप्लीट करना पड़ेगा और आपको वो जो स्पेसिफिक फेज है या सेगमेंट है वो कंप्लीट करना पड़ेगा। उसी के साथ साथ कोई भी अगर क्वेश्चन क्वेरी है, कोई भी अगर आपको हेल्प चाहिए तो आप हमारी टीम के साथ Whatsapp के माध्यम से जुड़ सकते हैं, वॉइस नोट भेज सकते हैं, वीडियो क्लिपिंग भेज सकते हैं, कोई भी क्वेश्चन क्वेरी है वो हमें भेज सकते हैं and will be more than happy to help you out. And कब कभी भी अगर कोई भी प्रॉब्लम होता है तो आप फिर से जाके हाँ, ये जो लर्निंग सेगमेंट है प्रैक्टिस सेगमेंट में जाके उन चीज़ों को देख सकते हैं और इसका जो वैलिडिटी रहेगा, एक साल का जो वैलिडिटी रहता है, तो वहाँ पे आप कभी भी इन वीडियोस को रेफर कर सकते हैं और हमारी टीम का सपोर्ट आपको एक साल तक मिलेगा।
और उसी के साथ साथ कोर्स कंप्लीट हो जाने के बाद आप SkillYogi dot O R G में आपका जो लॉगिन I D रहेगा उससे आप लॉगिन करके इस वीडियो, इस कोर्स के, इस ट्रेनिंग मॉड्यूल के वीडियोस को जाके आप चेक कर पाएंगे और जो भी क्वेश्चन आंसर रहेगा या जो भी स्टडी मटेरियल रहेगा या रेफरेंस मटेरियल रहेगा वहाँ पे जाके आप उसको डाउनलोड कर पाएंगे। तो सबसे पहला चीज़ हो जाता है, अभी हम आ गए हैं लर्निंग सेगमेंट में। तो लर्निंग सेगमेंट में क्या सीखेंगे हम, इन डेप्थ सीखेंगे और उसी के साथ साथ यहाँ पे आप स्किप करके भी जा सकते हैं, आप डायरेक्टली प्रैक्टिस वाले सेगमेंट में जाके चेक कर सकते हैं। अगर आप डायरेक्टली आप प्रैक्टिकल चीज़ों को इम्प्लीमेंट करना चाहते हैं, अपने बिजनेस को लॉन्च करना चाहते हैं। तो सबसे पहला चीज़ या सबसे पहला क्वेश्चन आता है, वाई लॉन्च अ बिजनेस। अगर आप एक कोचिंग सेंटर शुरू करना चाहते हैं, कोचिंग बिजनेस शुरू करना चाहते हैं, तो यहाँ पे बिजनेस को क्यों शुरू करना चाहिए? आप ट्यूशन से, आप ट्यूशन से तो खुश है ना, एक छोटा सा बैच आपने तैयार कर लिया, उससे अगर आप खुश हैं then this course, this training module is not worth it, because यहाँ पे हम आपको सिखाएंगे कैसे आप हज़ारों लाखों बच्चों को इजीली पढ़ा सकते हैं और अपना एक एस्टैब्लिश बिजनेस आप तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहला रीज़न हो जाता है कि अगर आप लार्ज ऑडियंस को अगर आप लार्ज ऑडियंस को केटर करना चाहते हैं तभी ये जो कोर्स है या ट्रेनिंग मॉड्यूल है आपके लिए बेहतर होगा। आप एक स्केलेबल बिजनेस शुरू करना चाहते हैं जहाँ पे बिना मतलब आप उसको ऑटोमेट कर पाएंगे। फॉर एग्जांपल आप छुट्टी में गए हैं तो फिर आपका बिजनेस जो है वो ऑटोमेटिकली चलता रहेगा, आपके जो स्टाफ रहेंगे वो आपके बिजनेस को चलाएंगे and you can easily make money, passive source of income यहाँ से आप जनरेट कर पाएंगे। पैसिव इनकम यानी आप अगर फॉर एग्जांपल कहीं पे छुट्टी मनाने गए हैं या दूसरा कोई काम कर रहे हैं, so this business is going to make you money. That is the biggest advantage of being of starting a business. And also आपका आपका खुद का लाइफ अलग होगा और आपके बिजनेस का जो सेगमेंट होगा या बिजनेस का परफॉर्मेंस होगा या बिजनेस का ऑपरेशन होगा वो अलग होगा। यानी you will be a separate entity and your business will be a separate entity which will be you know operating independently. तो सबसे पहला चीज़ आपको समझना पड़ेगा कि फ़ायदे क्या होते हैं। सबसे पहला चीज़ जैसे मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया कि ऑटोमेटेड हो जाता है, यानी अगर आप नहीं रहे या आप कहीं छुट्टी मनाने गए हैं तो फिर आपका बिजनेस चलता रहेगा, आपके बिना ये बिजनेस चलता रहेगा। और उसी के साथ साथ आप अगर for example twenty years down the line, thirty years down the line आप रिटायर करना चाहते हैं, पर अगर आप ट्यूशन सेंटर चलाते हैं, आप ही के नाम पे बिजनेस चल रहा है, तो फिर उसको आप अगर आप रिटायरमेंट लेते हैं तो आपका बिजनेस भी रिटायर हो जाता है, आप वो नहीं चाहते हो। The business is not tied with your name. The biggest advantage is the business is not tied to your name. यानी अगर आप छुट्टी मनाने जाते हैं, आप रिटायर करना चाहते हैं, इवन अगर आप इस बिजनेस को सेल करना चाहते हैं उसको आप इजीली कर सकते हैं, because your name is different, you as a person are different, your business is different, and easily आप इसको सेल कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं। अगर आप पार्टनर्स को लेके आना चाहते हैं वो भी लेके आ सकते हैं, अगर आप इसको सेल ऑफ करना चाहते हैं तो वो भी आप आसानी से कर सकते हैं। That's the biggest benefit of starting a business. And यहाँ पे लायबिलिटी, यानी अगर आप ट्यूशन पढ़ाते हैं, कुछ भी अगर हो जाता है, you are liable. और बिजनेस में क्या होता है कि आपका लिमिटेड लायबिलिटी होती है, ये भी कुछ एडवांटेजेस हो जाते हैं बिजनेस का। तो अभी चलिए बात कर लेते हैं कुछ केस स्टडीज के बारे में बात करते हैं कि कौन कौन से ऐसे बड़े बड़े स्टार्टअप्स हैं या बड़े बड़े ऐसे कंपनीज हैं जो ट्यूटर्स ने शुरू किया है। डेफिनेटली आपने अनअकैडमी के बारे में सुना होगा। Unacademy started as a YouTube channel, फिर वो slowly and gradually it became a you know अभी यूनिकॉर्न बन चुका है।
बिलियन डॉलर कंपनी बन चुका है। फिजिक्स वाला definitely it also started as a YouTube channel एक ट्यूशन टीचर ने उसको पढ़ाना शुरू किया था। And right now eight thousand crore का कंपनी वो बन चुका है। बाईजूस भी it started as a M B A preparation MBA का प्रिपरेशन होता था। सिमिलरली टॉपर वेदांतु ये सारे जो कंपनीज़ हैं, जो बड़े बड़े नाम हैं, इसको किसने शुरू किया था? ट्यूटर्स ने शुरू किया था। तो यहाँ पे भी आपके पास वो पोटेंशियल है। आप भी ऐसा बिज़नेस बहुत ही आसानी से लॉन्च कर सकते हैं। इतने लार्ज स्केल में ना सही, पर एक अच्छे लेवल पे आप बिज़नेस को ग्रो कर सकते हैं, पर उसका फाउंडेशन सही होना पड़ेगा और उसी जगह पे हम आपको मदद करते हैं बेसिक्स को क्लियर करने के लिए। सो, दो चीज़ यहाँ पे आपको समझना पड़ेगा कि दो ऑप्शंस आपके पास होते हैं। एक होता है कि आप सेल्फ ब्रांड कर सकते हो या बिज़नेस ब्रांड कर सकते हो। जैसे फिजिक्स वाला जो है उनका नाम जो है अलग पांडे है। तो अभी अलग पांडे अगर फिजिक्स फिजिक्स वाला से मैं अलग कर देता हूँ तो फिर it's it will be very difficult to identify इसलिए आपको सबसे पहले ये देखना पड़ेगा कि आप सेल्फ ब्रांड करना चाहते हैं या बिज़नेस ब्रांड करना चाहते हैं। फॉर एग्जांपल जैसे स्किल योगी में मैं अलग हूँ, ठीक है? मेरा नाम अलग है, मेरा नाम अम्बरीश नाथ है, मैं फाउंडर हूँ इस कंपनी का। पर अगर सोचिए कि मैं अगर आ, कल मैं इस कंपनी को बेच देता हूँ या सेल ऑफ़ कर देता हूँ so the business will continue because the business has its own name जैसे मैंने पहले ही कहा है कि business has its own entity सबसे पहले आपको ये डिसाइड करना पड़ेगा कि आप क्या अपने नाम से ब्रांड को शुरू करना चाहते हैं या अपने बिज़नेस का अलग नाम देना चाहते हैं। अलग पांडे उनका नाम अलग है, पर उनके कंपनी का नाम है क्या? फिजिक्स वाला। तो दोनों जो है सेपरेट एंटिटी है। तो यहाँ पे आपको ये सबसे पहले फिगर आउट करना पड़ेगा। इसके बारे में फर्दर डिस्कशन करते हैं। तो which one is better both of it is better अगर आप ऑलरेडी ट्यूशन फ़ील्ड में या कोचिंग बिज़नेस बिज़नेस में ऑलरेडी एस्टैब्लिश है then definitely you can start off with your own name मेरा क्या uh, यहाँ पे आप देख सकते हैं रतुल सर क्लासेस ऐसे करके आप कर सकते हैं। पर इसमें प्रॉब्लम ये हो जाता है कि after a point of time there are lot of Ratul sir आप मे भी कोटा में बहुत अच्छा पढ़ाते हैं, आपका नाम रतुल है, ठीक है, बहुत अच्छी बात है, पर दिल्ली में भी तो कोई रतुल सर होंगे, कोलकाता में भी तो कोई रतुल सर होंगे तो वहाँ पे ब्रांडिंग को लेके बाद में इशू हो सकता है। तो इसलिए मैं सजेस्ट करूँगा कि आप अपने बिज़नेस का अलग से एक नाम लेके आप शुरू कीजिए, जैसे अलग पांडे बाई अलग पांडे ने फिजिक्स वाला शुरू किया था, रोमन सैनी ने आपका अन अकेडमी शुरू किया था, बाईजू रविंद्रन ने बाईजू शुरू किया था, यानी उन, उन्होंने अपना नाम लेके ही शुरू किया था, तो ऐसे आप शुरू कर सकते हैं। It is completely up to you आप कौन सा सिलेक्ट करेंगे कमेंट सेक्शन में बताइएगा, और इसमें अगर आपको कोई भी गाइडेंस चाहिए होगा तो आप हमारी टीम के साथ जुड़ सकते हैं। Whatsapp के माध्यम से कोई भी क्वेश्चन क्वेरी होगा आप पूछ सकते हैं। बात करेंगे कि नाम अभी आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा, आपने डिसाइड कर लिया कि आप अपने नाम से करेंगे या अपने बिज़नेस के नाम से करेंगे, तो बिज़नेस का तो एक नाम रखना पड़ेगा ना। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है। बहुत बार हम सोचते हैं कि कुछ फैंसी नेम रखेंगे, कुछ हाई फाई नाम रखेंगे, पर ऐसा नाम आपको नहीं रखना है। आपको कुछ चीज़ों को ध्यान में रखना पड़ेगा। क्या चीज़, किस चीज़ पे आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि जो भी आप नाम सिलेक्ट करते हैं अपने बिज़नेस के लिए, it has to be very very simple. जैसे हमारी कंपनी का नाम है skill Yogi, skill and Yogi, that's it, very simple name. यहाँ पे हाँ सुनने में आपको लग रहा होगा कि बहुत ही सिंपल है, बट इसको याद रखना भी बहुत सिंपल हो जाता है, इसको स्पेल करना भी बहुत सिंपल हो जाता है, इसको स्पेल करना भी बहुत ईजी हो जाता है। कोई अगर पूछता है स्किल योगी क्या skill, skill skill S K I double L Yogi Y O G है, बस सिंपल।
सिंपल नाम रखना है it should be easy to spell and remember अगर अब मैं यहाँ पे सबसे पहले मैंने नाम दिया था एन लाइट एन लाइट मैंने नाम दिया था क्योंकि एन लाइट का मतलब वो होता वही होता है ना कि एन लाइट हो गया। सो, ये नाम बहुत डिफ़िकल्ट ये तो फिर बाद में मुझे पता चला ये दवाई का नाम है। तो ये बहुत डिफ़िकल्ट नाम हो जाता है ये आप स्पेल नहीं कर पाएँगे कोई कहेगा एन लाइट कोई लिखेगा एन लाइट तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है कि it should not be difficult to spell so जो भी नाम रखेंगे it has to be very simple यानी SkillYogi फिजिक्स वाला अन अकेडमी बाईजू सो बहुत सिंपल नाम है इजीली आप उसको रिमेंबर कर सकते हैं and it's it has to be very easy to spell और वाला फिजिक्स आपने डेफिनेटली ये सब्जेक्ट का नाम है इसलिए आप उसको रिमेंबर कर सकते हैं वाला का मतलब वाला खत्म। उसी के उसी जगह पे अगर हम वेदांतु वेद अंतु वेदांतु बाईजू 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 यानी दो से मतलब दो बार में आपका हो जाता है वेदांतु वेदांतु में तीन हो गया फिजिक्स वाला फिजिक्स वाला बाईजू बाईजू ऐसे नाम आपको रखने हैं which is very simple and obviously copy cat नहीं करना है। कॉपी कैट का मतलब अगर फिजिक्स वाला को आपने मैथ्स वाला कर दिया, भाई ऐसा कोई मतलब नहीं होता, ऐसा काम मत करो, नहीं तो आपको लगेगा कि भाई आप इसी कंपनी के जो है रिलेटेड है या इसी कंपनी का फ्रेंचाइज है। और यहाँ पे सॉलिड वर्क्स को सॉलिड वर्ड को लेना है, यानी वेदांतु वेदांतु एक सॉलिड वर्ड हो गया मतलब ये ऐसा नहीं है कि दूसरे वर्ड के साथ कंफ्यूजिंग नहीं है। अगर आप ऑरेंज नाम देते हैं ऑरेंज नाम देते हैं तो ऑरेंज नाम का कलर भी होता है, फल भी होता है इवन मोबाइल ऑपरेटर भी होता है, ठीक है? तो कंफ्यूजिंग वर्ड नहीं देना है। फिजिक्स वाला में फिजिक्स एक सॉलिड वर्ड है, वाला एक सॉलिड वर्ड है। बाई जू बाई में बी वाई एक सॉलिड वर्ड है जे यू जो है वो भी सॉलिड वर्ड है। वेदांतु में वेद एक सॉलिड वर्ड है, अंतु एक जो है सॉलिड वर्ड है। SkillYogi में स्किल एक सॉलिड वर्ड है और योगी जो है वो सॉलिड वर्ड है। इजीली आप इसको रिमेंबर कर सकते हैं, स्पेल कर सकते हैं और याद रख सकते हैं। तो इन चीज़ों को आपको ध्यान में रखना पड़ेगा जब भी आप अपने बिजनेस का नाम सेलेक्ट कर रहे हैं, क्योंकि इसके ऊपर जो है आपका पूरा जो बिजनेस करियर है वो डिपेंड करेगा। तो अभी आ गए हम प्रैक्टिस सेगमेंट में। प्रैक्टिस सेगमेंट में हम क्या करेंगे, जो भी आपको लर्निंग सेगमेंट में सीखने को मिला था वो चीज़ अभी हम प्रैक्टिकल वे में इंप्लीमेंट करेंगे। और यहाँ पे आपने जो पेन एंड पेपर लेके जो भी आपने सजेशन लिया है, जो भी आपने नोट्स किया है, अभी आपके बिजनेस का नाम हम डिसाइड करेंगे, आप अपने बिजनेस को कैसे लॉन्च करेंगे। यहाँ पे जो मैंने आपको वर्बली समझाया है या थियोरेटिकली समझाया है उसको हम प्रैक्टिकली यहाँ पे इंप्लीमेंट करने वाले हैं। इसलिए अभी पेन एंड पेपर ले लीजिए और सबसे पहले लिखिए बिजनेस का नाम। क्या नाम देंगे अपने बिजनेस का? कुछ अपने फेवरेट वर्ड्स को लेके आप कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल आप अपना नाम दे सकते हैं या जो सब्जेक्ट पढ़ाते हैं वो दे सकते हैं, जो कलर आपको पसंद है वो दे सकते हैं। कुछ कुछ ऐसे वर्ड्स को आप इस्तेमाल कर सकते हैं जो आपको पसंद आते हैं। ऐसे कुछ नामों को आप सबसे या जो वर्ड्स हैं उसको सबसे पहले आप लिखिए एक पेपर पे।
पेपर पे लिखने के बाद उसके ऊपर ही आपके बिज़नेस का नाम डिसाइड होगा। और एक चीज़ ध्यान रखें कि किसी दूसरे को कॉपी कैट नहीं करना है, यानी दूसरे ब्रांड का नाम, लोगो और ये सब एकदम कॉपी कैट नहीं करना है। आपको ऑलरेडी फ़ेमस कंपनीज़ का नाम पता होगा, फेमस ब्रांड्स का नाम पता होगा, इवन अपनी इंडस्ट्री में जो जो कोचिंग सेंटर्स है या कोचिंग बिजनेस है उसका नाम भी आपको पता होगा, उसको कॉपी एकदम नहीं करना है, यानी आपको जेन्युइन नाम डिसाइड करना है। सबसे पहले आप डिसाइड कीजिए, डिसाइड करने के बाद वीडियो को पॉज कीजिए, उसके बाद ही सबसे पहले पेपर में एटलीस्ट दस जो है वर्ड्स आप लिखिए या दस ऐसे नाम लिखिए जो आप अपने बिजनेस को देना चाहते हैं, फिर उसके बाद वीडियो को कंटिन्यू कीजिए। एक चीज़ ध्यान रखें कि कॉपी पेस्ट का काम नहीं करना है, यानी बाईजू का नाम तो है ही, आपने अपना नाम दे दिया, अपने बिजनेस का नाम दे दिया राइजू, फिजिक्स वाला से मैथ्स वाला लिख दिया, वेदांतु से स्टूडेंटू लिख दिया, आप ग्रेड से लर्न ग्रेड लिख दिया, अन अकेडमी से सीखो डेमी लिख दिया। ऐसा काम नहीं करना है, कॉपी पेस्ट का काम नहीं करना है, जेन्युइन नाम लिखना है। एटलीस्ट दस नाम आपको लिखना है, दस नाम, दस नाम जब तक नहीं होता है तब तक वीडियो को पॉज करें और वो जो दस नाम है उसको लिखिए, लिखने के बाद वीडियो को कंटिन्यू करें। नाम अभी आपने डिसाइड कर लिया, कंफ्यूजन हो रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, मैं आपको हेल्प करूंगा ना, क्यों टेंशन ले रहे हैं। हमारा यहाँ पे जो कोर्स है या ट्रेनिंग मॉड्यूल है, ऐसे ही तो हम, इसलिए तो हमने बनाया कि ताकि आपको प्रैक्टिकल हम हेल्प कर पाएंगे, सिर्फ ऐसा वीडियो बना के देना नहीं है, आपको प्रैक्टिकल हेल्प करना है हमें। तो यहाँ पे आप कुछ वेबसाइट का मदद आप जो है वो ले सकते हैं, कुछ वेबसाइट्स है, मैं अभी आपको प्रैक्टिकल तरीके से समझाऊंगा, दिखाऊंगा कैसे आप नेम सजेस्टर वेबसाइट को इस्तेमाल कर सकते हैं नाम, अपने बिजनेस का नाम पाने के लिए। तो अभी आपने दस वर्ड जो है आपने लिख लिया था, ठीक है, क्या क्या वर्ड लिखा था मुझे बताइए, पॉज कीजिए वीडियो को और मुझे उसका नाम बताइए। हाँ, बहुत अच्छी बात है। Second word, third word, fourth, fifth, sixth, seventh, दस नहीं हुआ, चलिए आठ तो है ना, कोई बात नहीं है, बहुत बहुत अच्छी बात है। उसको आपने लिखा हुआ है। अभी आप क्या करेंगे, कंप्यूटर या मोबाइल में जो है एक वेबसाइट को ओपन अप करेंगे, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में आपको दे दूंगा, या आप name cheap name suggester Google में डाल के, गूगल में डाल के आप सर्च करो, name cheap name suggester Google में डाल के सर्च करो, और ये जो वर्ड आपने सेलेक्ट किया था वो वर्ड आपके पास होना चाहिए, वो कागज़ में लिखा हो, मोबाइल में लिखा हो, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पे चलिए मैं आपके साथ एक नाम सजेस्ट करूंगा कि फॉर एग्जांपल मेरा नाम है राहुल, ठीक है, मैं क्या पढ़ाता हूँ, मैं मैथ्स पढ़ाता हूँ, ठीक है, मैं बच्चों को स्किल डेवलपमेंट करवाता हूँ, हेल्प करता हूँ, ठीक है, टीच करता हूँ, लर्न करता हूँ, ऐसे आप नाम लिख सकते हैं, ठीक है। ट्यूटर, हेल्प मैंने ऑलरेडी लिखा हुआ है तो हेल्प मैं रिड्यूस कर दूंगा। फॉर एग्जांपल अगर आप दिल्ली से हैं, दिल्ली आप लिख सकते हो। मैथ्स का क्या होता है, एग्ज़ाम, टेस्ट। तो यहाँ पे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस दस वर्ड मेरे हो गए। तो यहाँ पे ये दस वर्ड लेके जो है मैं अभी नेम रजिस्टर में जाऊँगा कि भाई क्या नाम रखना चाहिए मेरे बिज़नेस का। तो चलिए देखते हैं। तो मैं आ गया नेम चीप नेम सजेस्टर मैंने गूगल में सर्च कर लिया। ये मेरा domain name generator open up हो जाएगा। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे आप वेबसाइट को ओपन अप कर लेंगे। ओपन अप करने के बाद आप जाएँगे यहाँ पे डोमेन नेम सर्च पे क्लिक करेंगे। डोमेन नेम सर्च क्लिक करने के बाद फाइंड योर डोमेन नेम. तो नेम चिप में आने के बाद या लिंक फॉलो करने के बाद आप क्या करेंगे, फॉर एग्जांपल बीस्ट मोड पे भी आप जा सकते हैं या आपने अपना नाम दे दिया राहुल, ठीक है। सर्च पे क्लिक करेंगे। सर्च पे क्लिक करने के बाद आपका यहाँ पे आएगा जनरेटर का ऑप्शन। तो जनरेटर पे आप क्लिक करोगे, यहाँ पे आप क्या करोगे, जो 10 वर्ड हमने सेलेक्ट किए थे वो हम लिखेंगे Rahul maths Delhi teacher skill exam test preparation. दस से भी ज़्यादा वर्ड दे सकते हैं या चार वर्ड को दे के भी आप काम कर सकते हैं। प्रेप, तो आठ वर्ड मैंने डाले। यहाँ पे मैं जनरेट पे क्लिक करूँगा। यहाँ पे सबसे बड़ा फ़ायदा ये हो जाता है कि आपको लोगो भी दिखा देता है, मतलब इतना बढ़िया चीज़ है, फ्री ऑफ कॉस्ट है, बहुत बढ़िया टूल है और यहाँ से आपको मिल जाएगा। आपको बहुत लंबा लंबा नाम यहाँ पे सिलेक्ट नहीं करना है, आपको देखना है कि भाई कौन सा ऐसा नाम है जो यूनिक है और प्रेफरेबली डॉट कॉम पे अवेलेबल है, जिसको आप ले सकते हैं easily. You can read it, spell it, remember it. ध्यान में रखें। स्किल सेट डॉट कॉम बहुत बढ़िया नाम है, स्किल सेट डॉट कॉम। फिर अगर आप देख रहे हैं कि थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है, कोई बात नहीं, कुछ वर्ड हटा देते हैं, राहुल हटा देते हैं, दिल्ली हटा देते हैं, मैथ्स टीचर एग्जाम, चलो फिर से इसको जनरेट पे क्लिक करेंगे। जनरेट पे क्लिक करने के बाद देखो मैथमेटिकल, ओके, बहुत हैबिलिटी, हैबिलिटी, ट्यूटरिंग, मैथमेटिक्स, लंबा लंबा नाम ले लेना है। यहाँ पे साढ़े सात सौ डॉलर देख के डरना नहीं है, यहाँ पे लंबा लंबा नाम आपको नहीं लेना है, छोटा, simple, easy to remember, simple to spell, ठीक है। ओके, अगर आपको लगता है कि थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है, आप देखते रहो। मैथ ट्यूटर ऑनलाइन, ओके, ये बहुत बढ़िया है मैथ ट्यूटर ऑनलाइन, बट थोड़ा सा यूनिक नाम हम ढूंढेंगे यहाँ पे। Tutors, mathematician, teachers, Noida, okay, Noida तो नहीं होना है मेरा। हम फिर यहाँ पे बहुत ज़्यादा है, यहाँ पे अगर आपको लग रहा है कि बहुत ज़्यादा है तो चलिए इसको थोड़ा सा रिड्यूस कर देते हैं। दो वर्ड लेके भी आप कर सकते हो, कोई बात नहीं है। Maths test, maths test dot com, थोड़ा सा टेस्ट, ये सा, सा जो शब्द है वो थोड़ा सा डिफ़िकल्ट हो जाता है।
प्री टेस्टिंग अच्छा इजी टू रिमेंबर आपको ध्यान में रखना है। यहाँ पे आपको देखो कितना बढ़िया है, कलर भी आपको बता देते हैं, लोगो भी आपको दे देते हैं, बहुत बढ़िया है। मैथ चैट, वाह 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 क्या नाम है, मैथ चैट, वो भी आप दे सकते हो, मैथ चैट, ओके, बट वो चार्ट चार्ट बोलेगा ना, तो इसलिए अभी हम इसको अवॉइड करेंगे। पेरेशन, पेरेशन, ओके, थोड़ा सा अभी सिंपल सा नाम ढूँढने के अभी। प्रेप वर्क, बहुत अच्छा नाम है, मैथ प्रेप, मैथ प्रेप। तो चलिए दो वर्ड से शुरू करते हैं, मैथ्स और ये एग्जाम, दो वर्ड से शुरू करते हैं, कोई बात नहीं, ज़्यादा वर्ड जैसे आप समझ रहे हैं ना कि कौन सा कौन सा आपको ट्यून पता चल जाएगा, नहीं तो मेरे साथ आप प्रैक्टिस करो हो जाएगा। Math pulse, maths pulse, okay, math pulse बहुत अच्छा नाम है ये, आप कागज़ में लिख के रखो, मैथ पल्स, मैथ पल्स ये लिख के रखो आप। Math preparation, math prep, math prep, math practice, math practice आप लिखो, ठीक है, मैथ प्रेप, ओके बहुत बढ़िया। आपको अगर लग रहा है कि मैथ प्रैक्टिस डॉट कॉम तीन हज़ार डॉलर है, डरने की कोई बात नहीं, इसका भी मैं आपको सोल्यूशन दे दूंगा, ठीक है। Maths education dot com, maths education dot com बहुत अच्छी नाम है। Maths prep, prep math, math prep, math test, test math, ये नाम आप, आपके पास चार वर्ड आ चुके हैं, ओके बहुत अच्छी बात है। तो चार वर्ड आपके पास आ चुके हैं। तो अभी हम क्या करेंगे, अभी हम फिर से डोमेन में जाएंगे, हम चेक करेंगे भाई हमें कौन सा डोमेन लेना है। तो अभी नया डोमेन ओपन अप करके चेक करेंगे। तो अभी हम सर्च करेंगे math prep, preferably dot com मिल जाता है तो बहुत अच्छी बात है, बट डॉट कॉम नहीं मिलता है तो दूसरे से भी हम काम चला लेंगे। मैथ प्रेप अकेडमी, यहाँ पे सालाना आपको चौदह डॉलर देना पड़ेगा और एक साल, पहला साल चौदह डॉलर, उसके बाद सत्ताईस डॉलर। तो लंबा नाम है, ये नहीं लेना है। हम क्या लेंगे फिर, हम देखेंगे डॉट कॉम है क्या, डॉट कॉम नहीं है, डॉट इन है क्या, क्योंकि आप इंडियन टीचर हैं तो आप डॉट इन भी दे सकते हैं। देखिए क्या बात है, पहले साल तो आपको सत्तर रुपये देना पड़ेगा मैथ प्रेप डॉट इन, और सालाना आपको आठ डॉलर देना पड़ेगा मैथ प्रेप डॉट इन। क्या नाम मिल गया है अपनी बिजनेस का, मैथ प्रेप, यानी अगर आप मैथ्स टीचर हैं, हो गया नाम, मस्त नाम है मैथ प्रेप। और क्या चाहिए आपको, गजब लगाना मेरे साथ ऐप है, ठीक है। तो नाम आपने सिलेक्ट कर लिया, या math prep dot in, math math prep dot com होने से बेटर है, बट डॉट इन भी चल जाएगा, डॉट कॉम भी चल जाएगा, डॉट को भी चल जाएगा, dot com is much preferable. तो आपने कंपनी का क्या नाम रखना है, मैथ प्रेप, मैथ प्रेप आपका नाम रखना है कंपनी का। तो अभी चलिए देख लेते हैं डॉट कॉम अवेलेबल है या नहीं है। ओके, बाप रे बाप, 1998 में जो है इसने रजिस्टर करके रखा हुआ है।
तो अभी हम चेक करेंगे कि मैथ प्रेप डॉट कॉम जो है वो कौन सा कंपनी है, कोई ऑलरेडी एक एग्जिस्टिंग कंपनी है या नहीं है। तो उसके बाद हम क्या करेंगे, गूगल में सर्च करेंगे मैथ प्रेप बोल के ऑलरेडी अहमद बिलाल का जो है यूट्यूब चैनल है, किसी ने कंपनी बट रजिस्टर किसी ने नहीं किया है। मैथ प्रेप जो है बहुत जगह पे इसको यूटिलाइज किया गया है, तो कंफ्यूजिंग हो सकता है। तो अभी हम इस नाम को जो है सेकंड लिस्ट में रखेंगे, फिर से दूसरा नाम हम ढूंढेंगे जिस जिसको हम यूटिलाइज करेंगे हमारे बिजनेस के लिए। चलिए देखते हैं। तो अभी हमारे पास कौन सा नाम था, prep math. Okay, prep math देखो चार हज़ार डॉलर है, बहुत एक्सपेंसिव है, कोई बात नहीं है। प्रेप मैथ इन हम देख लेते हैं, ये अवेलेबल नहीं है। देखो भाई जैकपॉट लग गया, प्रेप मैथ डॉट इन हमारे पास ऑलरेडी है। तो चलिए अभी देख लेते हैं प्रेप मैथ बोल के कोई कंपनी है या नहीं है। अगर है तो फिर उसको हम सेकंड लिस्ट में रखेंगे। प्रेप मैथ बोल के आपका यूट्यूब में एक चैनल है, ज़्यादा कुछ हमें यहाँ पे देखने को नहीं मिल रहा है। कितने सारे रिजल्ट है, दो लाख छियानवे। Prep math, prep math, prep math बोल के ज़्यादा नाम हमारे पास नहीं दिख रहा है, तो बहुत अच्छा नाम है prep math. Team prep math already यहाँ पे कोई बात नहीं है, 2021 का है। इनका वेबसाइट है क्या, अभी थोड़ा सा देख लेंगे हम। जी नहीं, इनका ज़्यादा कुछ नहीं है। तो आप इस नाम को ले सकते हैं प्रेप मैथ डॉट इन, ठीक है। तो ये नाम जो है आप इसको सेलेक्ट कर सकते हैं। तो इसी तरीके से आप टू एंड फ्रो करके इसके माध्यम से प्रेप मैथ, प्रेप मैथ करके अगर आप देखते हैं तो अगर मैंने यहाँ पे अगर पूरा प्रेप मैथ ही यहाँ पे डाल दिया, प्रेप मैथ अगर मैंने डाला तो मुझे एक फेयर आइडिया हो जाएगा किस तरीके का कलर, किस तरीके का लोगो मैं बना सकता हूँ। और इन सारी चीज़ों को आप जो है सेव कर सकते हैं, आप इस पर क्लिक करके सेव कर सकते हैं, कलर स्क्रीनशॉट लेके आप सेव करके रख सकते हैं। बाद में अगर आप अपना जब वेबसाइट बनाएंगे, कलर डिसाइड करेंगे, लोगो बनाएंगे, तो ये आपको बहुत हेल्प करेगा। तो अभी आपको समझ में आ गया। अभी इसके बाद आपको क्या करना है, अपने बिजनेस का डोमेन का नाम रजिस्टर करना है जो था प्रेप मैथ डॉट इन। तो आप नेम चीप में जाके, नेम चीप में जाके आपको सबसे पहले वहाँ पे रजिस्टर करना है, या कोई भी वेबसाइट में जाके आप रजिस्टर कर सकते हैं। अगर आपको पता नहीं कि अपने बिजनेस का डोमेन कैसे रजिस्टर करना है तो मुझे आप बता सकते हैं, हमारी टीम के साथ जुड़ सकते हैं, we will be helping you out. वहाँ पे आप गोडैडी में जाके कर सकते हैं, नेम चीप में कर सकते हैं, बहुत सारे ऐसे वेबसाइट्स हैं जहाँ पे जाके आप अपने बिजनेस का डोमेन जो है रजिस्टर करवा सकते हैं। सो क्यों रजिस्टर करना है, क्योंकि आपके जैसे बहुत लोग जो है सर्च कर रहे हैं, उस नाम को अगर कोई ले लेता है तो फिर वो नाम आपको नहीं मिलेगा। तो इसलिए आपको प्री बुक करके रखना पड़ता है और जितना ज़्यादा जल्दी आप बुक करके रखेंगे उतना ही आपको फ़ायदा होगा। इसके बाद वेबसाइट का नाम आपने सेलेक्ट कर लिया, उसी नाम से YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, Google map, just dial में सारा प्रोफाइल जाके आप बनाइए। यूट्यूब में चैनल बनाइए, फेसबुक में आपके पास कंटेंट नहीं है कोई बात नहीं है, पेज आप बना के रखो, यूट्यूब में चैनल बना के रखो, फेसबुक में पेज बना के रखो, ट्विटर कर सकते हैं, नहीं भी कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है। गूगल मैप में आप बाद में भी कर सकते हैं, एक बिजनेस प्रोफाइल आप तैयार कर सकते हैं जहाँ पे आपका बिजनेस का नाम प्रेप मैथ रहेगा। जस्ट डायल अर्बन प्रो में आप सेकेंड सेगमेंट में कर सकते हैं। अभी इंस्टेंटली यूट्यूब, फेसबुक, इंस्टाग्राम पे ज़रूर बनाएं। बना लिया आपने, वीडियो को पॉज करके आप सबसे पहले उसको बनाओ। इसलिए तो ये प्रैक्टिस सेगमेंट है ना, हम इस वीडियो के साथ साथ आप चलोगे, आप उसको इस वीडियो को पॉज करो, आप पेजेस तैयार करो, चैनल तैयार करो, फिर जाके इस वीडियो को कंटिन्यू करके आप कंप्लीट करो। तो अभी आपने पेजेस बना लिए हैं, अभी आपको ब्रांड आइडेंटिटी बनाना है। ये एक सेगमेंट हम बनाएँगे, कवर करेंगे। तो यहाँ पे आप क्या कर सकते हैं, अगर आपको कंफ्यूजिंग लग रहा है, अभी भी आपको ओवरवेलमिंग लग रहा है, तो वीडियो को पॉज कीजिए, बाद में आके भी आप इसको देख सकते हैं या अभी आप इसको कंटिन्यू कर सकते हैं। यहाँ पे आइडेंटिटी का मतलब होता है जैसे स्किल योगी का लोगो है, बाईजूस का लोगो है, फिजिक्स वाला का लोगो है, तो यहाँ पे लोगो आपकी आइडेंटिटी हो जाती है, आपके बिजनेस का आइडेंटिटी होता है। तो लोगो आप कैनवा में बना सकते हैं। इसलिए मैंने आपको बताया था जब आप डोमेन नेम सर्च कर रहे थे वहाँ पे आपको थंबनेल या स्क्रीनशॉट लेके रखना चाहिए था, इसीलिए मैं बोल रहा था क्योंकि वो एज अ रेफरेंस पॉइंट आपको हेल्प करेगा। आप फाइवर पे जाके किसी को हायर कर सकते हैं या नेम चीप का नेम चीप का जो लोगो है उसी को आप फॉर the time being इस्तेमाल कर सकते हैं या कैनवा में जाके आप अपना लोगो बना सकते हैं। कैनवा के बारे में अगर आपको नहीं पता है तो आप कैनवा का कोर्स हमारा कर सकते हैं। उसके बारे में अगर आप ज़्यादा जानकारी चाहते हैं तो आप हमारी टीम के साथ जुड़ सकते हैं। तो अभी सब कुछ आपका ब्रांड तैयार हो चुका है, ब्रांड का नाम तैयार हो चुका है, वेबसाइट भी रजिस्टर हो चुका है। अभी अगर आप लीगल रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं, यानी कंपनी यानी गवर्नमेंट के साथ रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं, इमीडिएटली नहीं है, ये बाद में भी आप कर सकते हैं, पर ये चीज़ भी आपको ध्यान में रखना पड़ेगा कि आपको अपना बिजनेस जो है वो रजिस्टर करना पड़ेगा। अभी नहीं तो एक हफ्ते बाद, एक महीने बाद या तीन चार महीने बाद आपको डेफिनेटली करना है, क्योंकि जैसे आपका बिजनेस ग्रो करेगा वहाँ पे legality is a very big thing that needs to be taken care of. क्योंकि आप ये नहीं चाहते हैं कि आप इतना मेहनत करके छः महीने अपने ब्रांड को तैयार करें, उसी नाम से किसी ने रजिस्टर कर लिया, फिर वो आपको बता रहा है कि मैंने तो कंपनी रजिस्टर कर लिया, ये कंपनी मेरा है, आप कुछ नहीं कर पाओगे because आपके पास कोई भी लीगल डॉक्यूमेंट नहीं है। और उसी के साथ साथ कुछ लीगल लाइबिलिटीज़ होते हैं, जैसे पर्सनल लाइबिलिटी होता है, अगर आप इंटरस्टेट कुछ अगर चार्ज करना चाहते हैं, जीएसटी अगर आपको देना पड़ेगा, आप जीएसटी नहीं दे पाएंगे या पे नहीं कर पाएंगे, बिल नहीं बना पाएंगे क्योंकि आपके पास जीएसटी नहीं है। तो जब आप लीगली अपने बिजनेस को रजिस्टर करते हैं तो उसमें आपको ये एडवांटेज मिलती है। आप कंपनी के नाम से बैंक अकाउंट खोल सकते हैं, कंपनी के नाम से आप बिजनेस कर सकते हैं, नहीं तो उतने दिन तक आप अपने नाम से भी कर सकते हैं। अगर छोटा मोटा अगर आपका डील हो रहा है लोकल, अगर आप बिजनेस डील कर रहे हैं तो उसमें अपने नाम से भी कर सकते हैं, बट it is preferable. हमने एक ट्रेनिंग सेगमेंट में कवर किया है कि कैसे लीगल चीज़ों को ध्यान में रखना है, तो वो हम कवर करेंगे फर्दर सेक्शन में। और उसी के साथ साथ पूरा चीज़ हम कवर करेंगे। लीगल चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट होती है, but for the time being you can keep it aside, पर ये चीज़ को ध्यान रखना है। और अभी इस वीडियो के एंड तक आपको क्या सीखने को मिला या इस ट्रेनिंग मॉड्यूल में आपको क्या सीखने को मिला कि आपने अपने बिजनेस को ऑलरेडी सिलेक्ट कर लिया है, बिजनेस का नाम डिफाइन कर लिया है, लोगो डिफाइन कर लिया है, वेबसाइट डिफाइन कर लिया है और अभी एक ब्रांड आइडेंटिटी आपने तैयार कर ली है अपने बिजनेस की। तो बहुत अच्छी बात है आपके लिए, आप खुद के लिए थोड़ा सा ताली बजाइए, खुद को थोड़ा वाहवाही दीजिए और नेक्स्ट वीडियो के लिए, नेक्स्ट सेगमेंट के लिए वेट कीजिए। हमारी टीम आपको वीडियो भेजेगी और उसको कंटिन्यू कीजिए। और यहाँ पे अगर आपको कोई भी क्वेश्चन क्वेरी होता है, आप हमारी टीम के साथ Whatsapp के माध्यम से जुड़ सकते हैं। कोई भी क्वेश्चन क्वेरी है वो हमें भेज सकते हैं। Will be more than happy to help you out.